जय हिंद दोस्तों, आपका अपने यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत है। साथियों, आज हम ग्रामीण अर्थव्यवस्था से जुड़े प्रमुख तथ्यों के बारे में चर्चा करेंगे। साथ ही ये जो प्रश्न है आगामी mppsc और MPPEB की परीक्षाओं को लेकर अत्यंत ही इम्पोर्टेंट हैं। आगे बढ़ने से पहले साथियों, यदि अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो निवेदन है कृपया आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय से प्राप्त हो सके। तो आइए साथियों देखते हैं ग्रामीण अर्थव्यवस्था से संबंधित प्रथम प्रश्न। साथियों, प्रथम प्रश्न है, डीएपी का पूरा नाम क्या है? साथ ही इसका सही उत्तर है option C, di ammonium phosphate. साथियों, जो डीएपी है एक क्षारीय प्रकृति का उर्वरक है और इसकी शुरुआत वर्ष 1960 से हुई थी। अगला प्रश्न है, निम्न में से सोयाबीन का सबसे अधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? साथ ही इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, madhya pradesh में। अगला प्रश्न है, देश का सबसे बड़ा वाणिज्यिक बैंक कौन सा है? साथ ही इसका सही उत्तर है option C, State Bank of India. इसका राष्ट्रीयकरण वर्ष 1955 में किया गया था और यह प्रश्न पूर्व में भी mppsc में पूछा जा चुका है। चौथा प्रश्न है, देवारंड आर्थिक उन्नयन योजना किस विभाग की है? साथ ही इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, आयुष विभाग की। इस योजना का उद्देश्य अनुसूचित जनजाति क्षेत्रों के लोगों को रोजगार और आजीविका से जोड़ना है। कुछ का पांचवा प्रश्न है, madhya pradesh में केला का सबसे बड़ा उत्पादक जिला कौन सा है? साथ ही इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी, बुरहानपुर। कुछ का छठवां प्रश्न है, मल्टी क्रॉपिंग या बहुफसल क्या है? साथ ही इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, एक वर्ष में दो या दो से अधिक बोई गई फसलें बहुफसलीय कहलाती हैं। सातवां प्रश्न है, madhya pradesh राज्य ग्रामीण विकास संस्थान कहाँ पर स्थित है? साथ ही इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, जबलपुर में। इस संस्थान की स्थापना वर्ष 1964 में की गई थी। साथियों, अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक अर्थात नाबार्ड किसके स्वामित्व में काम करता है? साथ ही इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, भारत सरकार के स्वामित्व में।
अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश की प्रमुख वाणिज्यिक फसलें कौन सी हैं? साथ इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए कपास और गन्ना। कपास का उत्पादन सर्वाधिक निमाड़ क्षेत्र में और जो गन्ना है इसका उत्पादन सर्वाधिक मालवा क्षेत्र में होता है। अगला प्रश्न है, दीनदयाल अंत्योदय राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन एन यू एल एम की शुरुआत कब की गई थी? साथ ही इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी वर्ष 2013 में। यह जो है आवास व शहरी गरीबी उपशमन मंत्रालय द्वारा प्रारंभ की गई थी। साथियों, आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के बीच शेयर करें। धन्यवाद।